16 फरवरी की इस सभा में देश विदेश के समाचार लेकर गुरजिंदर सग्गू के साथ मैं हूँ चिन्मय दीक्षित। रूस द्वारा सैन्य आक्रमण की बढ़ती आशंकाओं के बीच यूक्रेन के लोग आपसी एकजुटता की पुनर्पुष्टि कर रहे हैं। बुधवार को देश की राजधानी कीएव के एक स्टेडियम में भारी भीड़ एकत्र हुई। लोगों ने विशाल झंडे उठाए और रूस के दबाव का डटकर मुकाबला करने की प्रतिज्ञा करते हुए जुलूस निकाला। यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की ने इस दिन को एकता दिवस की संज्ञा दी है। इस मौके पर जेलेंस्की ने एक वीडियो वक्तव्य जारी किया। उन्होंने कहा कि वो आशा करते हैं कि पूरे राष्ट्र के एकजुट होने वाला ये दिन प्रसन्नतादायक होगा। उन्होंने कहा कि एकजुट होकर यूक्रेन के लोग और मजबूत हो गए हैं। देश भर में प्रसारित वीडियो में राष्ट्रपति को कीएव के बाहर झंडा फहराते और सेना के साथ राष्ट्रगान गाते दिखाया गया है। इससे पूर्व मंगलवार को रूस ने घोषणा की थी कि वो अपनी कुछ सेना वापस बुला रहा है, लेकिन अमेरिका समेत पश्चिमी देश सतर्क बने हुए हैं। मंगलवार को यूक्रेनी अधिकारियों द्वारा देश के रक्षा मंत्रालय, सशस्त्र सैन्य बल और दो बैंकों पर साइबर हमले की जानकारी दिए जाने के बाद चिंताएँ और बढ़ गई थीं। ब्रिटेन के एक विचार मंच का कहना है कि यूक्रेन में तनाव बढ़ने से यूरोपीय रक्षा खर्च में पिछले साल 4.8 प्रतिशत की वृद्धि हुई, जबकि अन्य देशों के रक्षा खर्च में गिरावट आई है। अंतर्राष्ट्रीय सामरिक अध्ययन संस्थान ने मंगलवार को अपनी वार्षिक सैन्य संतुलन रिपोर्ट प्रकाशित की। ये रिपोर्ट दुनिया भर के देशों की सैन्य क्षमता और मुद्रास्फीति समायोजित रक्षा खर्चों का विश्लेषण करती है। रिपोर्ट में कहा गया है कि 2021 में यूरोपीय रक्षा खर्च में लगातार सातवें वर्ष वास्तविक आंकड़ों में वृद्धि दर्ज हुई। इस स्थिति के लिए रूस द्वारा 2014 में क्रीमिया का राज्यहरण और उसके बाद पूर्वी यूक्रेन में हस्तक्षेप को जिम्मेदार ठहराया गया है। इसमें यह भी कहा गया है कि वैश्विक रक्षा खर्च कुल 19 खरब 20 अरब डॉलर रहा, जो 2020 से वास्तविक आंकड़ों में 1.8 प्रतिशत कम हुआ है। सात सौ चौवन अरब डॉलर के साथ अमेरिका का रक्षा बजट विश्व में सबसे बड़ा था और ये दूसरे स्थान पर रहने वाले चीन के रक्षा बजट से लगभग 3.6 गुणा बड़ा था। अमरीकी रक्षा खर्च में पिछले वर्ष की तुलना में वास्तविक आंकड़ों में 6 प्रतिशत की गिरावट आई है। ब्रिटेन और भारत के बाद रूस पाँचवें स्थान पर रहा, जो हाल के वर्षों में अपनी सेना का आधुनिकीकरण कर रहा है। रिपोर्ट में कहा गया है कि रूस ने विशेष रूप से अपनी थल रक्षा क्षमता सुदृढ़ की है।
टोक्यो महानगर सरकार ने बुधवार को राजधानी में कोरोना वायरस के 17,331 नए मामलों की पुष्टि की। दैनिक आंकड़े में पिछले बुधवार की अपेक्षा 900 से अधिक की गिरावट रही और साप्ताहिक गिरावट का ये लगातार आठवां दिन रहा। टोक्यो के अधिकारियों का कहना है कि कृत्रिम श्वसन यंत्र या एक्मो हृदय फेफड़े मशीन पर आश्रित इक्यासी मरीजों की हालत गंभीर है। इस संख्या में मंगलवार से चार की वृद्धि हुई है। राजधानी के अस्पतालों में भर्ती कोविड 19 रोगियों की दर बुधवार को सत्तावन दशमलव आठ प्रतिशत थी, जो पिछले दिन से एक प्रतिशत कम है। अधिकारियों का यह भी कहना है कि उन्होंने बुधवार को 21 नई मौतों की पुष्टि की। ये इस वर्ष का उच्चतम आंकड़ा है, जो मंगलवार को दर्ज पिछले रिकॉर्ड से अधिक है। ओसाका में अधिकारियों ने बारह नए मामलों और 38 मौतों की पुष्टि की। देश में प्रवेश की ऊपरी सीमा बढ़ाने और कुछ शर्तों के साथ विदेशियों के आगमन को मार्च से अनुमति देने पर जापान विचार कर रहा है। नए विदेशी आगमन सैद्धांतिक रूप से स्थगित हैं। कोरोना वायरस के ओमिक्रॉन प्रकार के प्रसार को रोकने के उपायों के तहत देश लौटने वाले जापानी नागरिकों और अन्य निवासियों को जापान आगमन पर सात दिनों के लिए संगरोध में रहना अनिवार्य है। सरकार अब ओमिक्रॉन प्रकार पर उपलब्ध अधिक जानकारी और बूस्टर टीकाकरण में प्रगति की संभावना का हवाला देते हुए प्रतिबंधों में चरणबद्ध ढील देने की योजना बना रही है। अधिकारी पर्यटकों को छोड़कर उचित संक्रमण रोधी उपाय और अन्य शर्तों को पूरा करने वाले नए विदेशी आगमनों को अनुमति देने की व्यवस्था कर रहे हैं। विदेशियों सहित देश में प्रवेश करने वाले लोगों की दैनिक संख्या साढ़े तीन हज़ार से बढ़ाकर पाँच हज़ार किए जाने की संभावना है। सरकार तीसरे दिन जाँच में नकारात्मक पाए जाने पर लोगों को संगरोध समाप्त करने की अनुमति देने पर भी विचार कर रही है। वर्तमान में जापान सरकार द्वारा निर्दिष्ट देशों और क्षेत्रों के लोगों को तीन से दस दिनों के लिए संगरोध कार्यालयों द्वारा निर्धारित आवास में रहना होता है। संक्रमण मुक्त पाए गए लोगों के लिए संगरोध अवधि तीन दिन किए जाने की संभावना है। जो लोग बूस्टर खुराक प्राप्त कर चुके हैं और उन क्षेत्रों से आए हैं जहाँ ओमिक्रॉन प्रकार का प्रसार नहीं हो रहा है, उन्हें संगरोध से छूट दिए जाने की संभावना है।
समाचारों में आपका फिर से स्वागत है। पेइचिंग शीतकालीन ओलंपिक खेलों में मंगलवार शाम पुरुषों की नॉर्डिक कंबाइंड लार्ज हिल प्रतियोगिता में कांटे की टक्कर देखने को मिली, जिसमें सभी तीन पदक विजेताओं के बीच केवल आधे सेकंड का फासला रहा। इस प्रतियोगिता में स्की जंप और 10 किलोमीटर की क्रॉस कंट्री दौड़ को मिलाकर मुकाबला होता है। विजेता को कथित रूप से स्कीइंग सम्राट माना जाता है। स्की जंप में श्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ी क्रॉस कंट्री दौड़ पहले आरंभ करते हैं। जापान के वाताबे आकितो ने प्रथम खिलाड़ी से चौवन सेकंड देरी से दौड़ शुरू की और प्रारंभिक चरण में बढ़त हासिल की, लेकिन दौड़ की समाप्ति रेखा से कुछ पहले नॉर्वे के दो खिलाड़ी उनसे आगे निकल गए। यॉर्गेन ग्राबाक ने स्वर्ण पदक जीता और उनसे केवल शून्य दशमलव चार सेकंड पीछे जेंस लुरास ऑफ्तेब्रो दूसरे स्थान पर आए। जापान के वाताबे शीर्ष खिलाड़ी से केवल शून्य दशमलव छह सेकंड पीछे रहे और उन्होंने कांस्य पदक जीता। इससे पहले वर्ष 2018 और 2014 में वो रजत पदक जीत चुके हैं। जापान में सत्तारूढ़ गठबंधन पार्टियों ने सरकार के समक्ष प्रस्ताव रखते हुए कहा है कि देश में विदेशी छात्रों के प्रवेश की अनुमति संबंधी नीतियाँ बहाल की जाएँ। ओमिक्रोन प्रकार के प्रसार को देखते हुए सरकार ने पिछले साल नवंबर में गैर निवासी विदेशियों के प्रवेश पर रोक लगा दी थी। अब सरकार ओमिक्रोन प्रकार के वैज्ञानिक प्रमाण के आधार पर प्रतिबंधों में ढील देने पर विचार कर रही है। गठबंधन में शामिल लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी यानी एलडीपी और कोमेइतो पार्टी द्वारा मंगलवार को मुख्य कैबिनेट सचिव मात्सुनो हिरोकाजू और अन्य लोगों को सौंपे गए अलग अलग प्रस्तावों में वर्तमान प्रतिबंधों की तत्काल समीक्षा करने की अपील की गई है। दोनों पार्टियों ने सरकार से आग्रह किया है कि विदेशी छात्रों को देश में प्रवेश की अनुमति दी जाए, चाहे वे सरकारी छात्रवृत्ति पर हों या ना हों। एलडीपी के प्रस्ताव में कहा गया है कि विदेशी छात्रों को सरलीकृत प्रक्रियाओं के तहत देश में प्रवेश की अनुमति दी जानी चाहिए, चाहे फिर विदेशी प्रवेशकों की संख्या पर लगी दैनिक सीमा कितनी भी हो। कोमेइतो पार्टी का कहना है कि सरकार को विदेशी छात्रों से आवेदन पत्र स्वीकार करने आरंभ कर देने चाहिए ताकि एक मार्च से वे प्रवेश कर सकें। एलडीपी की शिक्षा एवं विज्ञान समिति के प्रमुख यामामोतो तोमोहिरो ने कहा कि सरकार ने उन्हें अवगत कराया है कि प्रवेश प्रतिबंध इस महीने के अंत तक जारी रहेंगे और इस बीच वो प्रतिबंधों में ढील देने पर शीघ्रता से विचार करेगी।
उत्तर कोरियाई नेता किम जोंग उन ने अपने दिवंगत पिता और देश के पूर्व नेता किम जोंग इल के 80वें जन्मदिवस के अवसर पर एक अधिवेशन में हिस्सा लिया है। देश की वर्कर्स पार्टी के समाचार पत्र रोदोंग सिनमुन ने खबर दी कि किम जोंग उन ने बुधवार की वर्षगांठ से एक दिन पूर्व आयोजित सभा में हिस्सा लिया। समाचार पत्र ने बताया कि वर्कर्स पार्टी की केंद्रीय समिति के सचिव री इल हुआन ने सभा को संबोधित करते हुए दिवंगत नेता की उपलब्धियों के गुणगान गाए। री ने कहा कि समाजवाद को कुचलने के साम्राज्यवादी प्रयासों के बीच किम जोंग इल ने अमेरिका के विरुद्ध निर्णायक युद्धों में देश का लगातार नेतृत्व करते हुए विजय दिलाई और देश की रक्षा की। हर साल प्योंगयांग में आयोजित होने वाला ये अधिवेशन इस वर्ष पेकतू पर्वत की तलहटी में आयोजित किया गया। कहा जाता है कि ये स्थान किम जोंग इल की जन्मस्थली है और इसे क्रांति का पवित्र स्थल माना जाता है। समझा जाता है कि उत्तर कोरियाई नेतृत्व ने राष्ट्रीय एकता में मजबूती लाने के लिए इस स्थान का चयन किया। किम जोंग उन की बहन किम यो जोंग ने भी इस अधिवेशन में हिस्सा लिया। इजरायली प्रधानमंत्री नफ्ताली बेनेट ने बहरीन की यात्रा की है। किसी इजरायली प्रधानमंत्री द्वारा इस अरब देश की ये पहली औपचारिक यात्रा है। बेनेट ने मंगलवार को बहरीन के शाह हामद बिन ईसा अल खलीफा से मुलाकात की। वार्ता के बाद बेनेट ने कहा, मुझे लगता है कि हमने एक मज़बूत तथा स्थिर क्षेत्र की रचना के विभिन्न तरीकों पर बातचीत की। शाह ने उनकी इस यात्रा का स्वागत करते हुए इसे सार्थक बताया। वर्ष 2020 में दोनों देशों के बीच संबंध सामान्य होने के बाद बेनेट ने ये यात्रा की है। इजरायल सरकार ने एक वक्तव्य में संकेत दिया है कि बहरीन के साथ मैत्रीपूर्ण संबंधों से इजरायल को सऊदी अरब और आसपास के बाजारों में प्रवेश करने में मदद मिलेगी। बहरीन के सऊदी अरब के साथ निकट संबंध हैं, लेकिन इजरायल के सऊदी अरब के साथ कोई राजनयिक संबंध नहीं है। इजरायल और अरब देशों के नेता सऊदी अरब के बीच फिलिस्तीन मुद्दे को लेकर मतभेद हैं। लेकिन खबर है कि वर्ष 2020 में इजरायल के पूर्व प्रधानमंत्री बेंयामिन नेतन्याहू ने गुप्त रूप से सऊदी अरब की यात्रा की थी। राजनयिक प्रहरियों का मानना है कि ईरान पर दबाव बढ़ाने के उद्देश्य से इजरायल अरब जगत के खाड़ी देशों की ओर हाथ बढ़ा रहा है, क्योंकि ईरान इजरायल और इस क्षेत्र के अरब देशों दोनों का प्रतिद्वंद्वी है।
और अब आज के प्रमुख समाचार एक बार फिर। रूस द्वारा सैन्य आक्रमण की बढ़ती आशंकाओं के बीच यूक्रेन के लोग आपसी एकजुटता की पुनर्पुष्टि कर रहे हैं। बुधवार को देश की राजधानी कीएव के एक स्टेडियम में भारी भीड़ एकत्र हुई। लोगों ने विशाल झंडे उठाए और रूस के दबाव का डटकर मुकाबला करने की प्रतिज्ञा करते हुए जुलूस निकाला। यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की ने इस दिन को एकता दिवस की संज्ञा दी है। इस मौके पर जेलेंस्की ने एक वीडियो वक्तव्य जारी किया। उन्होंने कहा कि वो आशा करते हैं कि पूरे राष्ट्र के एकजुट होने वाला ये दिन प्रसन्नतादायक होगा। उन्होंने कहा कि एकजुट होकर यूक्रेन के लोग और मज़बूत हो गए हैं। देश भर में प्रसारित वीडियो में राष्ट्रपति को कीएव के बाहर झंडा फहराते और सेना के साथ राष्ट्रगान गाते दिखाया गया है। इससे पूर्व मंगलवार को रूस ने घोषणा की थी कि वो अपनी कुछ सेना वापस बुला रहा है, लेकिन अमेरिका समेत पश्चिमी देश सतर्क बने हुए हैं। मंगलवार को यूक्रेनी अधिकारियों द्वारा देश के रक्षा मंत्रालय, सशस्त्र सैन्य बल और दो बैंकों पर साइबर हमले की जानकारी दिए जाने के बाद चिंताएँ और बढ़ गई थीं।
इसी के साथ एनएचके वर्ल्ड जापान की हिंदी सेवा से समाचारों का ये अंक समाप्त होता है।
ये एनएचके वर्ल्ड जापान है। आप सुन रहे हैं हमारी हिंदी सेवा। भारत में हमारे प्रसारण का आनंद आप ले सकते हैं रात आठ बजे से पंद्रह हजार सात सौ बीस किलो हर्ट्ज पर। दोबारा ये प्रसारण आप रात नौ बजे से सात हजार पाँच सौ पैंसठ किलो हर्ट्ज पर सुन सकते हैं और अगली सुबह छह बजकर उनतीस मिनट से छह हजार एक सौ पचपन किलो हर्ट्ज पर भी इस पुनर्प्रसारण का आनंद लिया जा सकता है। सुनते रहिए एनएचके वर्ल्ड जापान।